नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे Patna मेट्रो के बारे में। उसमें भी सबसे पहले जो है किस रूट पे चलेगी Patna मेट्रो। Bihar की राजधानी Patna में जाम की समस्या बहुत ज़्यादा है। ऐसे में लोगों की निगाहें Patna मेट्रो की तरफ है। लोग मेट्रो की सुगम आवागमन के साथ ही साथ जाम से निजात दिलाने का साधन मान रहे हैं। प्रत्येक साल सड़कों पर वाहनों की संख्या में वृद्धि को देखते हुए सड़कों पर जाम की समस्या आम हो गई है। ऐसे में लोगों को शहर में चलने के लिए मेट्रो एक महत्वपूर्ण विकल्प के रूप में देखा जा रहा है। बता दें कि Patna में कुल 32 किलोमीटर में मेट्रो का संचालन होगा, जिसमें से 18 किलोमीटर मेट्रो अंडरग्राउंड चलेगी, जबकि एलिवेटेड ट्रैक पर चलने के लिए 14 किलोमीटर एरिया चिन्हित किया गया है। वैसे तो Patna में मेट्रो का संचालन 2023 से शुरू कर देना था, लेकिन काम धीमी गति से होने के कारण अब यह उम्मीद की जा रही है कि 2024 के अंत तक पहले चरण का काम समाप्त हो जाएगा और मेट्रो का संचालन शुरू हो जाएगा। Patna मेट्रो को लेकर यह भी बताया जा रहा है, दिल्ली मेट्रो कॉरपोरेशन द्वारा राजधानी Patna में काम शुरू किए गए इस काम को आगामी दो सालों में पूरा कर लिया जाएगा। Patna मेट्रो प्रोजेक्ट में कुल सत्रह दशमलव नौ सात करोड़ रुपए की राशि बजट के रूप में तय किया गया है, जिसके साथ ही साथ आपूर्ति, इंस्टॉलेशन, टेस्टिंग और कमीशनिंग अति आदि का जो है वह काम जो है इसके तहत जोड़ दिया गया है। इस प्रोजेक्ट को लेकर यह भी कहा गया है कि Patna मेट्रो का पहला फेज पाँच साल में पूरा करने की उम्मीद जताई जा रही है। इसमें सबसे पहले मलाही पकड़ी से आईएसबीटी यानी कि नया बस स्टैंड तक जो है इसका पूरा परिचालन शुरू हो जाएगा। बता दें कि इसको लेकर जमीन अधिग्रहण का काम तेजी से चल रहा है, साथ ही साथ ट्रैक बनाने का भी कार्य शुरू हो गया है। Patna मेट्रो की शुरुआत होने से लोगों को कम समय में ज़्यादा दूरी तय कर सकेंगे, खास करके नौकरी, कॉलेज, स्टूडेंट और व्यवसाय करने वाले लोगों को काफ़ी सुविधा होगी। जिन इलाकों में सरकारी और प्राइवेट ऑफिस है वहां मेट्रो जाएगी। खासकर सचिवालय के पास कार्यालय अवधि में काफ़ी भीड़ होती है, इसीलिए विकास भवन के पास मेट्रो स्टेशन बनाने की बात कही गई है। आइए अब एक नज़र डाल लेते हैं Patna मेट्रो के रूट और उनके स्टेशनों के बारे में। सबसे पहले Patna मेट्रो कॉरिडोर एक, यह Patna मेट्रो परियोजना के द्वारा दो कॉरिडोर बनाए गए हैं। इसमें से पहला कॉरिडोर दानापुर से जगनपुरा तक होगा। यह कॉरिडोर सत्रह दशमलव नौ तीन तीन किलोमीटर का होगा। इस कॉरिडोर में सगुना मोड़, आरपीएस मोड़, पाटलिपुत्रा, रुकनपुरा, राजा बाजार, Patna जू, विकास भवन, विद्युत भवन, Patna रेलवे स्टेशन, मीठापुर, रामकृष्णा नगर, जगनपुरा में मेट्रो रेलवे स्टेशन बनाए जाएंगे। पहले कॉरिडोर में कुल चौदह मेट्रो स्टेशन बनाए जाएंगे। मेट्रो के लिए दूसरा कॉरिडोर Patna रेलवे स्टेशन से पाटलिपुत्र बस टर्मिनल तक चौदह दशमलव पाँच छः चार किलोमीटर का होगा। इसमें आकाशवाणी, गांधी मैदान, PMCH, Patna university, Moinul Haq stadium, Rajendra Nagar, Malahi Pakdi, Khemnichak, Bhootnath, zero mile metro station होंगे। दूसरे कॉरिडोर में बारह मेट्रो स्टेशन बनाए गए हैं। तो मेट्रो स्टेशन को लेकर जो खबरें हैं उसके अनुसार ये माने कि सबसे पहला फेज जो है वो मलाही पकड़ी और I S बीटीसी के बीच, यानी कि नया जो बस स्टैंड है इसके बीच में शुरू होना है। इसको लेकर कार्य जो है जो जारी है। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि आने वाले कुछ सालों में इसकी शुरुआत कर दी जाएगी। Bihar और Bihar से जुड़ी हुई और भी ऐसे इन खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।